Japanese language में क्या सही और क्या गलत, आज के इस वीडियो में हम दो पार्ट्स में डिवाइड करके कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। Japanese language को शुरू करते समय, पढ़ते समय क्या-क्या गलतियाँ होती हैं, क्या-क्या सही तरीके होते हैं, इस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे वीडियो के फर्स्ट हाफ में। और Japanese language सीखने के बाद क्या-क्या गलतियाँ हम करते हैं या फिर क्या-क्या चीज़ें सही करनी चाहिए या शॉर्टकट्स क्या होते हैं, ये हम वीडियो के लेटर पार्ट में सीखेंगे। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं। Part number one, Japanese language सीखते समय क्या गलत है और क्या सही है। मैंने अपने पहले भी videos में काफ़ी चीज़ों को एक्सप्लेन किया है, अलग-अलग टॉपिक्स को चूज़ करके सही और गलत को डिफ्रेंशिएट करके एग्जांपल्स के साथ बताया है। अगर आपने वो videos देखे हैं तो आज के इस वीडियो को एक उसकी समरी के तौर पे समझिएगा। जैसे कि Japanese language को हम शुरू करते हैं तो हम पहले गूगल वगैरह सर्च करते हैं, लोगों से पूछते हैं, करियर ऑप्शंस के बारे में देखते हैं। तो हम ये देखते हैं कि Japanese language काफ़ी मुश्किल लैंग्वेज है, इसको सीखने में बहुत टाइम लग जाता है। जैसे गूगल पर या इंटरनेट पे भी हमें ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो पहली बात तो सबसे गलत बात ये है कि Japanese language सीखना बड़ा मुश्किल है और बड़ा ही लेंदी प्रोसेस है। ये गलत बात है। सही बात क्या है कि Japanese language को अगर सही तरीक़ों को फॉलो किया जाए तो सीखना बहुत आसान होता है। इसमें बहुत जल्दी आपको अच्छी सैलरी वाला करियर बनाना और उसको और अच्छे लेवल तक लेके जाना, ये दोनों ही काम आप शॉर्ट टाइम में कर सकते हैं अगर आपने स्टार्टिंग से ही उन शॉर्ट कम सॉरी शॉर्ट कट्स को सीखा है या फिर मैं कहूँगा कि सही तरीक़ों को सीखा है। Japanese language सीखते समय एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हम ये सोचते हैं कि हम तब तक आगे नहीं बढ़ सकते जब तक हमें पहले का हंड्रेड परसेंट क्लियर ना हो जाए। देखिए फॉर एग्जांपल अगर आपने इंग्लिश लैंग्वेज को सीखा है या कोई और फॉरेन लैंग्वेज को सीखा है तो आपने ज़रूर ये पाया होगा कि हम थोड़ा-थोड़ा बेसिक को सीख के एडवांस की चीज़ों को सीखना शुरू करते हैं, तब हमें और अच्छा बेसिक आ जाता है। यानी हमारा बेसिक तब स्ट्रांग होता है जब हम एडवांस की थोड़ी-थोड़ी चीज़ें समझते हैं, चाहे एडवांस हमें उतना अच्छा ना समझ आया हो। उससे भी अगर हम आगे जाते हैं तो इंटरमीडिएट की चीज़ें हमें समझ आनी शुरू होती हैं। सिमिलरली Japanese language में भी जैसे हम अपने स्टूडेंट्स को सिखाते हैं तो बेसिक के स्टूडेंट्स और एडवांस के स्टूडेंट्स में यही फ़र्क होता है कि बेसिक के स्टूडेंट्स इसलिए अटक जाते हैं कि जब तक मुझे ये for example kanji, hiragana, katakana, hiragana katakana तो अच्छी बात है, पूरा आना चाहिए तभी आप सेंटेंस को रीड कर पाएंगे, उसके बाद ही अब आप आगे बढ़ पाएंगे, वो तो मैं मना नहीं करूँगा। लेकिन कांजी के बारे में भी बच्चे यही सोचते हैं कि जब तक सारी कांजी नहीं आ गई तब तक मैं कॉम्प्रिहेंशन पैसेज, अनसीन पैसेज या सेंटेंस रीडिंग को मैं कर ही नहीं सकता। तो बेसिक के बच्चे वहाँ अटके रहते हैं। और जब हम एडवांस के स्टूडेंट से बात करते हैं या उनको पढ़ाते हैं तो हम ये देखते हैं कि बेसिक तो उनको अच्छा आता है लेकिन वो एडवांस से घबरा रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको लग रहा है कि बेसिक मुझे अब जाके तो समझ आया है, जब मैंने एडवांस सीखना शुरू किया है तो मैं एडवांस कब जाके सीखूंगा। तो यही छोटी-छोटी गलतियाँ, यानी कि लैक ऑफ कॉन्फिडेंस मैं कहूँगा, या फिर अपने बैकग्राउंड में सबकॉन्शियस माइंड में ये सोच के रखना कि नहीं Japanese language मुश्किल है, मुझे बहुत फूंक फूंक के कदम रखना है और सब कुछ पहले ही सीखना है तब जाके मैं आगे बढ़ूंगा।
तो ये था Japanese language को सीख। अब बात करते हैं थोड़ा थोड़ा जब हम एडवांस में प्रोसीड करते हैं तो हम ये सोचते हैं कि हम जॉब हंटिंग वगैरह या फिर अपने इंटरव्यूज़ के तरफ तब जाएंगे जब हम एन टू एन वन तक के लेवल तक पहुंच जाएंगे, क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है कि मैं स्पोकन लैंग्वेज को आ, मतलब जितनी Japanese मैंने मैंने सीखी है उसको स्पोकन लैंग्वेज में कन्वर्ट करके इंटरव्यू का आंसर कैसे कर पाऊँगा। तो देखिए, इसके लिए भी मैं ये नहीं कहूँगा कि आप अभी से ही स्टार्ट करो और इंटरव्यू देने शुरू कर दो और आ, आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। नहीं, इंटरव्यू चाहे ना भी क्लियर हो, लेकिन एटलीस्ट एक बार या दो बार देके आपको ये पता चल जाएगा कि इंटरव्यू में मुझे क्या क्या नहीं बोलना, ठीक है, किन किन चीज़ों का आंसर पहले मुझे सोचना है, समझना है धीरे, और अपनी लैंग्वेज थोड़ी सी कंस्ट्रक्ट करनी भी आपको आ जाएगी और आपको उसका रिस्पॉन्स करना। और देखिए, रिस्पॉन्स के लिए मेरे को अपने स्टार्टिंग के videos के बारे में मैं आपको रेफ़र करना चाहूँगा। मैंने इंटरव्यू के ऊपर अगर आप थोड़ा सा भी Nihongomax चैनल को सर्च करेंगे तो बहुत अच्छे अच्छे आपको सैम्पल्स के तौर पे, इंटरव्यू के सैम्पल्स के तौर पे क्वेश्चन आंसर्स दिए हुए हैं। कॉमेडी videos के थ्रू भी हमने काफ़ी कोशिश करी है सिखाने की कि क्या चीज़ सही होती है, क्या चीज़ नहीं करनी होती है आपको, क्या चीज़ गलत कर देते हैं जिससे इंटरव्यूअर, स्टूडेंट तो समझता है मैंने अच्छा किया है, लेकिन इंटरव्यूअर को बिल्कुल ही उल्टा आंसर होता है, ठीक है। तो उन videos को रेफर करिए, आपको इंटरव्यू प्रिपरेशन में बहुत हेल्प मिलेगी। <clears throat> चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम ये देखते हैं कि Japanese language करने के बाद जब आप एडवांस में बढ़ते हैं या फिर अपने जॉब हंटिंग की तरफ बढ़ते हैं तो क्या-क्या बातें सही होती हैं और क्या-क्या गलत होता है। सबसे पहली बात कि Japanese language को करने का क्या मतलब है। करने का ये मतलब नहीं है कि आपने सब कुछ एन फाइव से लेकर एन वन तक कंप्लीट कर लिया, अब ही मैं जॉब हंटिंग शुरू करूँगा। नहीं, आप एन थ्री लेवल से ही स्टार्ट कर सकते हैं। एन टू लेवल भी आप साथ-साथ पढ़ते रहिए और जॉब हंटिंग भी आप साथ-साथ करिए। यही खाली मैं ही नहीं, सभी लोग रिकमेंड करेंगे जिन्होंने Japanese language में एक्सपर्टीज़ हासिल करी और इंटरव्यूज़ क्लियर करके जॉब हासिल करी है, जॉब के बाद उन्होंने और अच्छी एक्सपर्टीज़ ली है, ठीक है। तो सबसे पहली जो गलत बात है वो ये है कि क्योंकि अभी मैं उतना पक्का नहीं हूँ स्पोकन लैंग्वेज में, तो पहले मैं और पढ़ता हूँ और फिर मैं जाऊँगा इंटरव्यू देने, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, ये भी अच्छी बात है, इसको भी देख लेते हैं। अब मैं और पढ़ता हूँ तो पढ़ने के लूप में वो बंदा फिर फंस जाता है। वो ये सोचता है कि पढ़ने का क्या मतलब है, जब तक मुझे कांजी नहीं आएगी तब तक मैं पढ़ाई को आगे कैसे बढ़ाऊंगा, या कॉम्प्रिहेंशन पैसेज सेंटेंस वगैरह को कैसे पढ़ूंगा, जब तक मैं सेंटेंस को ठीक से नहीं पढ़ पाता तो मैं उसको स्पोकन लैंग्वेज में कैसे डालूंगा। तो वो फिर से वही पढ़ाई के लूप में फंस जाता है। पढ़ना बुरी बात है, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा। हमारा तो आ, काम ही यही है कि आपको मोटिवेट करें कि पढ़ाई को हमेशा हमेशा कंटिन्यू रखिए, चाहे आप आधा घंटा या एक घंटा पढ़ें। जैसे nihongomax डॉट कॉम पे भी मैंने आपको समझाया हुआ है, इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है कि आप एक पेज को सिर्फ आधा घंटा भी देंगे तो मतलब कंटिन्यूसली आपको देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक हफ्ते में एक पेज पढ़ा है, डेली कम से कम आपको आधा घंटा या पौना घंटा या एक घंटा कम से कम nihongomax डॉट कॉम पर लगाना पड़ेगा। लेकिन इतनी मेहनत अगर आप कर सकते हैं कॉन्टीन्यूसली परसिवरेंस के साथ, तो डेफिनेटली डेफिनेटली आप एक बहुत अच्छा करियर बनाने में आपको कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे सही जो तरीका है वो है कॉन्टिन्यूटी बना के रखना, चाहे वो आधा घंटा हो या एक घंटा हो।
और गलत इसका ठीक ऑपोजिट है कि नहीं, मैं पूरी तरह से पहले अपने आप को पक्का करूंगा तभी मैं जाके इंटरव्यूज़ में अपने आप को प्रेजेंट कर पाऊंगा। इंटरव्यू में किस तरह से अपनी प्रेजेंटेबिलिटी शो करनी है, कॉन्फिडेंस शो करना है, स्पोकन स्किल्स को शो करना है, इसको पॉलिश करते करते आप पढ़िए तो ये बेस्ट है। मैं तो कहूँगा बल्कि अपने आप को, अपने दिन को डिवाइड करिए, आधा टाइम मुझे, जितना भी आपके पास टाइम है, चाहे तीन घंटे हैं दो घंटे हैं, उसमें से आधा टाइम मुझे अपने इंटरव्यू स्किल्स के लिए देना है और अपना आधा टाइम पढ़ाई के लिए, कोर पढ़ाई जो भी आपको अच्छा लगता है, चाहे वो कॉम्प्रिहेंशन पैसेज अच्छा लगता है, chokai यानी कि लिसनिंग अच्छा लगता है, उससे आप पढ़ सकते हैं। बेस्ट तरीका, फास्टेस्ट तरीका तो मैं कहूँगा कि लिसनिंग को, जैसे फॉर एग्जांपल आप सुन रहे हैं, एक पैराग्राफ है, एक, एक स्पीच है, फॉर एग्जांपल Japanese ने वो स्पीच दी है, तो आप उसको सुनिए, एडवांस लेवल की स्पीच है, फिर उसको पॉज करिए, फिर सुनिए, फिर पॉज करिए, फिर सुनिए और उसको रिपीट करिए, ठीक है। इससे भी आगे का स्टेप है कि उसको रिपीट करने के बाद फिर से पॉज करिए और अब बिना प्ले करे उसको कोशिश करिए खुद बोलने की। इससे भी अगला स्टेप है कि क्या आप इसको खुद बोलते बोलते ये फील कर सकते हैं कि ये बात मैं बोल रहा हूँ किसी और को, कोई मेरे सामने खड़ा है और मैं उसको ये बात समझा रहा हूँ Japanese language में। और ये काम बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है अगर आप कंटिन्यूटी रखते हैं, सारी बात परसिविटी के मतलब आप इसको कंटिन्यू रखते हैं तो आप बड़ी से बड़ी chokai, बड़े से बड़े Dokkai को खुद बोल सकते हैं और एक ही बार में रीड कर सकते हैं। मैंने कई बार अपने videos में भी समझाया है आपको, अगर आपने मेरे पुराने videos को देखा हो तो उसमें मैंने आपको एक स्टोरी बता के भी समझाया है कि दो स्टूडेंट्स हैं, वो न्यूज़ देख रहे हैं, एक जो है वो लैंग्वेज के एंगल से न्यूज़ को सुन रहा है और एक स्टोरी के एंगल से न्यूज़ को सुन रहा है। तो ये काम आपको करना है, पहले आपको स्टोरी के एंगल से सुनना है, उसके बाद आपको लैंग्वेज के एंगल से सुनना है, ठीक है। तो इन सब तरीकों को अगर आप फॉलो करते हैं तो शॉर्ट टाइम में, बहुत शॉर्ट टाइम में, जो स्टूडेंट्स यूजुअली तीन साल लगाते हैं, आप डेढ़ साल में उस लेवल को अचीव कर सकते हैं, ठीक है। और अब फाइनली जो सही और गलत का मैं अगर आपको निचोड़ दूं, यानी कि समराइज़ करूं, तो वो स्टूडेंट जो टारगेटेड है ना, ये सारे तरीके उसको पहले ही दिन पता चल जाएंगे। जो स्टूडेंट टारगेटेड नहीं है, जो स्टूडेंट सिर्फ ये सोच रहे हैं कि ये Japanese language मेरी मेरे लिए एक टूल है, एक तरीका है सिर्फ एक जॉब पाने का, मेरे लिए कोई मुझे चाहे जर्मन लैंग्वेज मिले, फ्रेंच लैंग्वेज मिले, चाइनीज़ लैंग्वेज मिले, कुछ भी मिल जाए, मुझे बस एक जॉब चाहिए, ठीक है। तो वो थोड़ा सा टाइम लगा देगा। क्यों? क्योंकि वो Japanese language को उतना लाइक नहीं कर पाएगा, उतना फास्ट उसके अंदर एक्सेल नहीं कर पाएगा। बात एक्सेल करने की है सिर्फ, ठीक है। जॉब कहीं भी ऐसा नहीं होता, बहुत स्टूडेंट्स परेशान रहते हैं कि जॉब कैसे मिलेगी, जॉब कैसे मिलेगी। अगर आप एक्सेल करके उसमें थोड़ा सा अच्छा करने लग गए अपने आप को बिना ज़्यादा जॉब की टेंशन लिए, तो जॉब आपके पीछे पीछे आएगी, ठीक है। बात है एक्सीलेंस की, बात है अपनी एबिलिटी को बढ़ाने की, ठीक है। एबिलिटी अगर आप बढ़ाते हैं तो हर तरह की जॉब्स हैं, ट्रांसलेशन जॉब्स हैं, इंटरप्रिटेशन जॉब्स हैं, गाइडिंग जॉब्स हैं, फ्रीलांसिंग जॉब्स हैं, ठीक है, वर्क फ्रॉम होम है, Japan जाके जॉब्स हैं। और Japan जाके जॉब करने के लिए क्या क्या चाहिए, उसके लिए क्या क्या गलतियाँ करते हैं स्टूडेंट्स, क्या क्या सही है गलत है, इसके लिए तो बहुत लंबा लेक्चर है, तो वो मैं अगले वीडियो में बनाऊंगा। फिलहाल के लिए इतना ही, I think काफ़ी है। इसी को अगर आप डाइजेस्ट कर लें और आज ही जाके देखें अगर nihongomax डॉट कॉम, तो आपको ये सारी बातें डिटेल में पता चल जाएंगी। All the best.